हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं मिस्टर केड़ मास्टर और मैं हूँ सचे मेरे चैनल पर आपका फिरसे स्वागत है आज मैं एक स्प्रेक शीट लाया हूँ इसकी मदद से हम पैटन बनाने की शुबात कर सकते हैं यह रैगलाउन ड्रेस है आज हमेर का इसका पैटन बना और चैस्ट 15.5 ते रख़ा है चली शुरू करते हैं फाइल में का न्यू पे क्लिक किया है सबसे पहले बैक बनाएंगे बैक लेंथ एक्सिस में और य एक्सिस में वन फोर्थ चैस्ट 15.5 का 7.75 ओके लॉक आगया पॉइंट ओन करने के यहां से हम क्लिक कर सकते हैं और एक अवियए प्रेस कर सकते हैं आ फ्रेट इन ड्रॉफ देखते हैं कितना यहां दिया गया है वन हाफ इंच यहा पे अब यहां पे डू बóक्ष से हैं यहां हमें व हमिолग रजनी के इस में पट की प्लिभा आलनी है तो घड़ी की सुई की दिशा में अगर हमें काम करना हो तो हम पहले बॉक्स में वैल्यू डालेंगे अगर घड़ी की उल्टी सुई की दिशा में हमें काम करना हो तो हम दूसरे बॉक्स में वैल्यू डालेंगे तो देखते हमें हम से इस पॉइंट तब का वैल्यू डालना हूं यानि हम घरी की दिशा में काम कर ले हैं इस जो यहां पर 27,9 , organic 20 डिखा रहा है वो यहां की यहां की यहां से यहां तक साटरा है left हमारा जो यह वैल्ल्ये वो यहां की वैल्ल्ये ऑंतों यहां इन-हाफ इंचिस डालना तुछछ सब्कारी में पार्भ भिटत Social घड़ी की उल्टी सुई की दिशा में डालना है यानि next box में चलिए net width देखते हैं 10 दिया गया 10 का half 5 यहां पर 5 inches ओकी किया अब आर्मोल ड्रॉप दिया गया है यहां पर आर्मोल ड्रॉप 9 यहां पर 9 जालेंगे next box में 9 एंड ओके अब बेस्ट पॉजिशन दी गई है मैं बेस्ट एड फिफ्टीन अन हाफ इंच फ्रॉम एच्पियर्स फोटीन अन हाफ चाहिए चलिए डालता है प्रेंट के मुकाबले जादा है यह लिए ट्वेंटी सेवन है फ्रेंट का और बेक का 29 तेल हाइट यहां पर दी गई है थ्री एन हाफ इंच तो इन दोनों का डिफ्रेंस हम इसमें प्लस कर देंगे तुए इंचिस का डिफ्रेंस है तो यह वाइफ एन हाफ इंच हो गया अब सारे पॉइंट डल गए अब हम इन डिलीट कर सकते हैं जो पॉइंच हमें नहीं चाहिए लेफ टूल डिलीट बटन यहां से हम आर्मोल शेफ बनाएंगे बनाएंगे अब हम कले की शेफ दे सकते हैं शेफ के दबाते हुए कि यहां पर शोल्डर स्लोप देंगे हैं अब कर से हाफ इंच का टॉइंट फाइफ यह जो बेस्ट की शेफ है हमें इसे हाफ इंच कम करना है एक सेक्सिस में वनन शिक्स्टिन हाफ हमारा कम हो गया है तो इसे जीरो कीजिए पोजिशन वहीं रहेगी पॉइंट फाइफ कि दाउन के लिए माइनस करना होगा ओके शेफ जो है वो कर में चीए है सेलेक्ट टूल कीजिए पॉइंट पर डबल क्लिक कीजिए कर में ओके अब यहां हमें बॉटम की जो चौड़ाई चाहिए हम देख लेते हैं बॉटम ओपनिंग शिक्स्तीन एन हाफ चाहिए चलिए इस्टीन हाफ कर डेते हैं गाइडलाइन दी उपर से ही गाइडलाइन पर डबल लेक्ट किया शिक्टीन एन हाफ का हाफ ऐट उपाइड टूफाइव कि किया क्यों दबांकर इसे टच किया गाइड लाइंग से एक्स एक्सिस में जीरो रखना है ताकि पॉजीशन वही रहे अब हम शेप बना सब्सक्राइब अब है अब है यह है यह है कि हम शेप देंगे अब हमें स्लीव चाहिए राइट क्लिक करके राइड पैरलल इस पॉइंट को उठाइए आगे बढ़ाईए इस पॉइंट बनाया अब हमें लैंद यहां शो हो रही है 23 एंद वन एट चलि हम लैंद लेंद लेंद यहां दी गई है 19 और ओपनिंग दी गई है 4.75 चलिए किया हमने वैली वैली नाइंटी दिया ग्रेडिय ओके देंग इस पॉइंट को डिलेट किया अब हमें परपेंडी क्यूलर गाइडलाइन चीज सेग्मेंट को स्लेक्ट किया गाइडलाइन परपेंडी क्यूलर अब हमने इसे पकड़के नाइंटी डिगरी का एंगल बनाया इसे पॉइंट डाला हमें हमें चाहिए 4.75 ग्रेडिक ओके अब हम इस पॉइंट को डिलेट कर देंगे डिलेट किया तो हम रैगलोन अपार्ट देखेंगे कितना दिया गया बैक का रैगलोन अपार्ट 1.25 दिया गया है 1.25 पे हम पॉइंट लगाते हैं करद 1.25 ओके डी से ड्रापिंग टूल लिया ओके किया यस ओके यस को कॉपी पेस्ट करने के लिए इस को सेलेक्ट किजिए कॉपी और पेस्ट अब हम इसकी शेफ देखें कियो दबाया शेफ्ट करभाया जेस्ट कीया शेफ्ट दबाते ही लिए लब तूल रफिंग टूल के लिए अमने यकोड रफिंग टूल लेकर लाइन बनाईगे अब हम इसकी वी शेफ्ट देखेंगे अब हम प्रंट की भी शेफ्ट देंगे अब अब आट का जो मेसर्मेंट है तो है टू टू एन हाफ एंच और नेट डॉप है पोई पॉइंट ट्विंटीपाइज गाइड लाइन ने की वी तो एंड गज बेड़िछ यो एंड बेडिँ तो एंड यो चेट टू अमे उड़िए हमे फ्रंट रेबलोन अपार्ट का साइज दिया गया है टुएंट हाफ इंच पोकी क्लिए ट्राफिंग टूल से एक लाइन बनाई रेबलोन के लिए अब हम फ्रंट की भी शेप दे सकते हैं कि डॉस्टिंग सूल से स्लिव की हमने आर्मोल की लाइन बनाई अब हम इसे भी शेप दे सकते हैं कि फ्रंट और कि फ्रंट की हमें बॉटम भी होड़ी कम करने हैं फ्रंट लेंद देख लेते हैं कितना है प्रंट लेंद दिया गहे 27 27 तो इंच का डिफ्रेंस थाउ से कम कर देते हैं क्ट्रोल शीट क्यूद आए प्रंट और बेफ का जो ब्लॉक है वो बन चुका है अब हम इसे पीस कोपी करके निकाल सकते हैं कि बिल्ड पीस में जाए इसे जगह पर रखिए कि क्लिप अलॉंग से इनने सेग्मेंट सेलेक्ट किया और यह स्लीव से क्लिप हो गया अब बिल्ड पीस में जाए दोनों को सेलेक्ट कीजिए राइट क्लिप करके इसको बाद मिकाल लिए इस बबने लुद्य व्हार प्रंट है और प्रंट केपने और प्रंट की और आंट कीजिएं कि अब हम इसे जो इसे प्लिप कर लेते हैं अब इसको रोटेट करने के लिए पारलली रोटेट करने के लिए पाले इसका ग्रेंड लाइन रोटेट करेंगे इस जो इसका अब कर लिए लिए अब इसकी शेप निकास है कि यह कि मिछलिए एक झाल, गट करा बिलुघा से के जारी उति सथायर। कि एक गपन करा कि और अब रिवडा कि उलख वी टšेंट की कहा उलिए खारी मौ अनंने बने काड़ कित गद गटर प्रक गट अप्लाइब लुट प्ल definite कर रहे हैं कि अ कर्ट कि टेक्स्ट साइज वानिंट सेंटर्ड बारे वन पीस अपर ओके लूद अब हमें इसकी में सीम अलाउंचमेंट करने पड़े हैं जैसा कि प्रंट में हम इमेज में देख पा रहे हैं एक बटन पत्टी भी है तो हम इसमें बटन पत्टी डाल सकते हैं एक ब्लॉक लिया बटन पत्टी की लेंथ हमें दी गई है 3.5 इंच और जो विट्ट है वह हमें शोन ही कईती गई है हम एक इंच डाल सकते हैं या फिर 1.25 भी डाल सकते हैं लेंथ डाल देते हैं 3.5 by 3.5 inch एंड जो बिए है वह 125 का हाफ 5 by 8 ओके किया यह बन चुका है यहां पर हम इसे सेलेक्ट कर सकते हैं किया खटी है यह थिया ऑड़ का है था किया यह यह अपर से ङह झाट अब हमें इसे आफ करते हैं से बटन लेवा से बटन टूल यह है कि बटन किया है इसे यहां पर पौती भी कर सकते हैं कि इंटर्नल में कॉपी इसाइब इंटर्नल टे क्लिक यहां के लिए बन चुपाइब जैसा कि अंदीख बारे गले में बाइंडिंग शो और है बाइंडिंग के लिए करेंगे करेंगे आपस में हम इसे वाप टूल से इसे कनेक्ट कर सकती है अब हम राइट क्लिप करेंगे बाइंडिंग बनाने के लिए बाइंडिंग यहां से यहां पर बाइंडिंग बनती जा रही है यहां अमने लेट क्लिक किया यहां पर बाइंडिंग बन चुके यह अब हम इसे सीम रांट कर सकते हैं सबको एक साथ सीम देने के लिए सीम पर जाए ग्लोबल सीम पर क्लिक कीजिए यहां पर बेसिक सीम डालिए यह पॉइंट फाइव डाल रहा हूं और अब यहां पर बॉटम फोल्डिंग का जो मार्जिन चीए हम उसे चेंड कर सकते हैं इस सेग्मेंट को चुछ किजिए अब यहां पर इसे और इसे सेलेक्ट किजिए यहां पर फोल्डिंग आप मार्जिन एक इंच कर दिए अपलाई टीए देखें और आपको पैटन तयार कि इसमें आप आल वर्ग कि इसमें और इंच वर्ग के रिया रिजिबल साइज ओं दीजिए रोटेट स्टैटर पीस शॉट बाइ मटीरियल ओकि किजिए और यह पीस बैटन बन चुका है आप इसे हाफ करके भी जेख सकते हैं सिग्मेंट को स्लैट पीजिए तो इस प्रकार से आप पैटन बना सकते हैं तो मीड़ा आपको यह वीडियो पसंद आई होगी आप इस वीडियो को लाइफ जरू की लिए शेर कीजिए और कमेंट में आप इतने क्वेशन्स मुझे पूछ सकते हैं इसे जादा से जादा श अब्रैब करना जरू इसद्व अब्रै श्राइज जों कि नाद एले कि लिए अवा थैडियो तो जियां आपको अपको कि चले एवा और याद राफ